नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक और बढ़िया सी थाली। आप सब काफ़ी दिनों से मिस कर रहे हैं मेरी थाली को, काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं कि आपको कोई अच्छी थाली की रेसिपी बताऊँ। तो आज एकदम सिंपल सी पर बहुत ही tasty थाली है, जिसमें मैंने एक ही आटे में से बनाई है पूरी और पराठे और ये बढ़िया सी खट्टी मीठी टमाटर की चटनी बनाई है, राइस और रोटी और साथ में दही। बहुत ही सिंपल और tasty थाली है, एकदम प्योर वेज है, कुछ मज़ेदार सा खाना है, साथ ही साथ हेल्दी, तो आप ये बना सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे खट्टी मीठी टमाटर की चटनी। उसके लिए गैस को ऑन कर ले, कढ़ाई रख दें, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच राई और इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जीरा और चुटकी भर हींग और एक सूखी लाल मिर्च को तोड़कर डाल दे। यहाँ पर मैंने ढेर सारे टमाटर ले लिए थे, एकदम अच्छे क्वालिटी लाल लाल टमाटर लीजिएगा। पानी से वॉश करके इसे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और टमाटर को ना अभी अच्छे से मिक्स करना है आपको, देखिए इस तरह से। और इसे अब हम ढककर भी पकाएंगे। वैसे तो हम टमाटर की चटनी बनाते ही रहते हैं, पर ये जो टमाटर की चटनी है ना एकदम खट्टी मीठी और बहुत ही tasty लगती है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसे हम फिर से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे ढककर हम मध्यम आंच पर यानी कि मीडियम फ्लेम पर हम इसे तकरीबन पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे। बीच-बीच में चेक भी करते रहेंगे, मिक्स भी करते रहेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से टमाटर हो गए हैं दो से तीन मिनट के बाद। तो एक बार मिक्स कर लीजिए और फिर से ढककर इसे और पकने दीजिए। जैसे जैसे ये टमाटर पकते जाएंगे ना, टमाटर सॉफ्ट होते जाएंगे। यहाँ पर देखिए पाँच से छः मिनट हो गए हैं, टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब इसे हम खुला ही पकाएंगे। अब इसे हमें ढककर नहीं पकाना है, इस तरह से खुला ही पकाएं। खट्टी मीठी टमाटर की चटनी बना रहे हैं ना, तो इसके अंदर मैंने डाल दिया है एक बड़ा चम्मच गुड़। तो ये सॉफ्ट गुड़ है, यानी कि ये देसी गुड़ है। आप चाहे ना तो वो जो बारीक नॉर्मल गुड़ आता है ना, वो बारीक काट कर भी डाल सकते हैं। चीनी नहीं डालनी है, गुड़ डालेंगे, इससे काफ़ी अच्छा स्वाद भी आएगा और हेल्दी भी है। पर अगर आपके पास गुड़ अवेलेबल नहीं तो आप चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आपको खुला ही पकाना है, बस इसी तरह से पकाते रहें। दो मिनट के बाद आधी चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और बिल्कुल चुटकी भर यानी कि नाम के बराबर जितना हल्दी पाउडर डाल दें। फिर भी नमक और मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं चटनी के अंदर। अच्छे से मिक्स करते जाए और इसे पकाना है तकरीबन और चार से पाँच मिनट के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैं मिक्स भी करती जा रही हूँ और इसे पकाती जा रही हूँ। और यहाँ पर तकरीबन चार से पाँच मिनट हो गए हैं।
और ये बढ़िया सी खट्टी मीठी टमाटर की चटनी बनकर तैयार है। देखिए कितनी ये बढ़िया लग रही है और इसका स्वाद वैसे हम जो टमाटर की चटनी बनाते हैं ना, उसे काफ़ी अलग है। इसे आप रोटी, राइस, पूरी, पकौड़े सभी के साथ ले सकते हैं। चलिए बनाते अब पूरी और पराठे एक ही आटे में से। तो उसके लिए एक बर्तन में आपको डाल देना है दो कप गेहूँ का आटा और आधा कप जितनी सूजी। आप बारीक वाली भी ले सकते हैं या मोटी वाली भी। यहाँ पर मैंने एक कटोरी भरकर पोहा का चेवड़ा ले लिया है। आप कोई और भी चेवड़ा डाल सकते हैं। एक चम्मच भरकर सफ़ेद तिल, स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, इसी के साथ एक चौथाई चम्मच जीरा डाल देंगे, थोड़े से धनिया के पत्ते, एक प्याज को मैंने बारीक काट लिया था और तीन से चार हरी मिर्ची को बारीक काट लिया था। इन सभी को डाल देंगे और आटे के अंदर जितना हो सके इसी से आपको आटा गूंद लेना है। देखिए, आज हम बना रहे हैं चेवड़ा की पूरी और पराठे। सुनने में आपको अजीब लग रहा होगा, पर जब आप इसे ट्राई करेंगे ना, आपको बहुत अच्छा लगेगा। मैंने यहाँ पर ये पोहा का चेवड़ा इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो मिक्स चेवड़ा या कि कोई भी चेवड़ा आप ले सकते हैं, कोई भी नमकीन ले सकते हैं। अब देखिए, जितना हो सका मैंने आटा गूंद लिया। उसके बाद थोड़ा थोड़ा कर कर हम पानी डालते जाएँगे और आटा गूंदेंगे। तो इसी आटे में से आज हम पूरी भी बनाएँगे और पराठे भी। अब आप सोच रहे होंगे कि एक जैसा आटा है तो स्वाद भी एक जैसा होगा। बिल्कुल नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। पूरी का भी स्वाद एकदम अलग आएगा और पराठों का अलग आएगा और आपको लगेगा ही नहीं कि ये नमकीन के पराठे हैं या फिर पूरी है। बस थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। आटा जो है ना ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम। मीडियम सॉफ्ट आटा ही गूंदना है, चाहे फिर आप पूरी के लिए गूंद रहे हो या पराठे के लिए। मैं आज आपको इस वीडियो में दोनों ही बता दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आटा देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैंने पानी डाला और इस तरह से गूंद लिया। देख सकते हैं आटा ना ही ज़्यादा सख्त है, ना ही ज़्यादा नरम है। इसी तरह से मीडियम सॉफ्ट आटा गूंद लेना है, फिर थोड़ा सा तेल लगा लेना है और इसे अच्छे से आपको मसल लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आटे को मैंने मसल लिया है। अब इसे ढककर हम पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे। रेस्ट इसलिए देना है क्योंकि इसके अंदर हमने सूजी ऐड की है। तो यहाँ पर पाँच से दस मिनट काफ़ी है। अगर ज़्यादा टाइम है तो पंद्रह से बीस मिनट तक रख सकते हैं। दस मिनट के बाद ढक्कन को हटा ले, आटे को अच्छे से मसल ले। सबसे पहले हम बनाएँगे पूरी, तो उसके लिए हमने छोटी छोटी लोइयाँ इस तरह से कर ली है। और यहाँ पर ना मैंने तेल गरम करने भी पहले से ही रख दिया है। तो अच्छा गरम तेल में हम पूरी को फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से मीडियम साइज़ की लोई लेंगे हम, ज़्यादा बड़ी पूरी नहीं बनाएँ, नहीं तो फिर वो पूरी नहीं लगती, वो रोटी की तरह ही लगती है। तो बस इस तरह से हम सारी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। अब चकले पर ना थोड़ा सा तेल लगा लेंगे दोनों तरफ लोई पर और पूरी को बेलना है। पूरी जो है वो ज़्यादा मोटी भी नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा पतली भी नहीं, मीडियम बेलनी है। ज़्यादा मोटी होगी तो फूलने में तकलीफ़ हो सकती है, अगर ज़्यादा पतली होगी तो डालते ही वो पूरी जल सकती है, इसलिए मीडियम इस तरह से बेल लें। आप चाहे तो पूरी इससे बड़ी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है इतनी छोटी छोटी आप बनाएं।
पर इस, ये छोटी छोटी होती हैं तो वो खाने में काफ़ी अच्छी लगती है। और आपको ध्यान ये रखना है कि इसे एकदम अच्छे गर्म तेल में ही डालना है। एकदम अच्छा गर्म तेल हो गया है तो बस पूरी को डालिए और बस इसके ऊपर इस तरह से तेल डालते जाएँ। देखिए हल्की हल्की फ्राई होना शुरू हो गई है ना तो हम दूसरी भी पूरियाँ इसी तरह से डालते जाएँगे और इसे भी हम अच्छे से तलेंगे, यानी कि अच्छे से फ्राई करेंगे। एकदम ऊपर से सुनहरा कलर आ जाए, एकदम क्रिस्पी हो जाए ना, तब तक इसे हमें इसी तरह से फ्राई करना है। सच बता रही हूँ, आपको सुनने में ये बहुत ही अजीब लग रहा होगा कि चेवड़ा यानी कि नमकीन की पूरी भी हो सकती है और पराठे भी हो सकते हैं, पर जब आप इसे खाएँगे ना, आपको इतना मज़ा आ जाएगा ना। देखिए सबके घर पर नमकीन यानी कि चेवड़ा ये सब रहता ही है, तो कभी ये ट्राई करके देखिए। नॉर्मली तो हम सब खाते ही रहते हैं चाय के साथ या शाम की छोटी भूख में चेवड़ा या नमकीन, तो ये भी ट्राई करके देखिएगा। देखिए एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी पूरी है। इसी तरह से जो बाकी बची हुई पूरी है इसे भी हम तेल में डालेंगे और इसे भी हम फ्राई करेंगे। सिर्फ ध्यान यही रखना है कि पानी ज़्यादा ना डालें आटा गूंदते समय, मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदें और जब आप पूरी को फ्राई करें ना तो अच्छे गर्म तेल में ही डालें। तैयार है पूरियाँ, अब बना लेते हैं पराठे एकदम बढ़िया से। वही आटा मैंने इस्तेमाल किया, इसमें से मैंने मीडियम साइज़ की लोई ले ली है और तवा हम पहले से ही गर्म करने रख देंगे। चकले पर लोई को रखेंगे, दोनों तरफ सूखा गेहूँ का आटा छिड़क लेंगे और इसे हम बेलेंगे। पराठे ना थोड़े से मोटे ही अच्छे लगते हैं तो ज़्यादा पतला करने की कोशिश ना करें। हाँ, आप इससे बड़े बना सकते हैं, मैंने मीडियम साइज़ के बनाए हैं। और अच्छे गर्म तवे पर आपको पराठे डाल देने हैं। जैसे ही हल्का हल्का सिकना शुरू हो जाए तो आप चाहे तो इस पर तेल लगा सकते हैं या फिर घी या फिर घर का बनाया हुआ फ्रेश मक्खन। मैंने यहाँ पर तेल का इस्तेमाल किया है। दोनों तरफ हम अच्छे से तेल लगाएंगे और इसे सेकेंगे। देखिए थोड़ा सा पराठा मोटा होता है तो आपको इसे अच्छे से सेकना है ताकि कहीं से कच्चा ना लगे। और ये पराठे जो आलू के पराठे हैं, पनीर के पराठे, वो तो अलग ही है, पर इसका स्वाद उनसे भी इतना बेहतर है। अगर वो बोर हो गए ना खाकर तो आप ये बना सकते हैं। ये पराठे आप दही के साथ ले सकते हैं, अचार के साथ, या अभी जो मैंने आपको टमाटर की खट्टी मीठी चटनी बताई है वो, या कोई भी स्पाइसी चटनी के साथ लीजिए, या फिर इसे ऐसे ही खाएं चाय के साथ, इतने बढ़िया लगते हैं ना। आप जाएँ ना कहीं ट्रैवलिंग में, कहीं घूमने जा रहे हैं तो आप वैसे तो मेथी के थेपला लेके जाते हैं, मेथी की रोटी, पर आप ये भी बना कर लेके जा सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। देखिए इसी तरह से मैंने ये सारे बना लिए बढ़िया से पराठे। और इसी के साथ ना मैंने थाली में बना लिए थे नॉर्मल जो हम चावल बनाते हैं ना, वाइट राइस वो, और गर्मा गर्म रोटियाँ। तैयार है ये बढ़िया सी थाली, बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी है। तो घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स पर देखा कैसी लगी रहती है थाली की रेसिपी। अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.